ठीक है, ये देखो हमारा ये स्ट्रेच हो गया और ये स्क्वीज भी हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से फटना जाए आप ही लगेगा। और अगर मैं स्ट्रेट अवे यहाँ से फ्रेम बनाने शुरू कर देता, पहले मैं ये बनाता, ये बनाने की बजाय फिर मैं यहाँ बनाता, यहाँ बनाता, यहाँ बनाता, यहाँ बनाता, यहाँ बनाता, फिर ये बनाता, तो इसको कहते हैं हम straight ahead. Good morning guys, welcome to our channel Animate with Varun. Hopefully सब भले चंगे ठीक ठाक हो गए। और लास्ट क्लास अगर आप लोगों ने गो थ्रू करी है तो उसके अंदर मैंने animation के प्रिंसिपल्स के बारे में बताया था, पूरा बोर्ड पे मैंने थ्योरी का सेशन लिया था, तो होपफुली वो सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। और मैंने कहा था कि अब हम नेक्स्ट क्लासेस में animation के ही प्रिंसिपल्स को आगे परस्यू करेंगे, उसके थ्रू हम एनिमेशंस बनाएंगे, उससे आपको प्रैक्टिकली और पता चलने लग जाएगा कि क्या क्या animation के प्रिंसिपल्स हैं, कैसे कैसे वो यूज हो रहे हैं और कहाँ कहाँ कितनी कितनी चीजों पर हम उसको यूज कर सकते हैं। अब देखो आज की क्लास में क्या है, मैं करवाने वाला हूँ स्ट्रेच एंड स्क्वैश का। स्ट्रेच एंड स्क्वैश का प्रिंसिपल बिगनर्स के लिए इजीली समझने के लिए, इजीली अंडरस्टैंड करने के लिए जरूरी है bouncing ball की animation करना, bouncing ball की animation की एक्सरसाइज करना, राइट। सो आज की क्लास में मैं आपको वही करवाऊंगा, bouncing ball की animation करवाऊंगा। अब bouncing ball में क्या है, हमें स्ट्रेच एंड स्क्वैश का पड़ जाएगा। रियल वर्ल्ड में भी हमारे पास स्ट्रेच एंड स्क्वैश होता है, जब हम ball को फेंकते हैं या जो बच्चों की स्क्वैशी वाली ball होती है, रबर वाली ball होती है, तो हम उसको अगर करते हैं तो वो भी हमारी स्ट्रेच होती है, स्क्वीज होती है, राइट। मैं आपको एक एग्जांपल में जरूर दिखा देता हूँ वो चीज। अब ये देखो, जैसे ये एक बलून है, अब बलून हमारा स्ट्रेच भी हो रहा है, ठीक है, ये देखो हमारा ये स्ट्रेच हो गया और ये स्क्वीज भी हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से फटना जाए आप ही लगेगा, <laughs> ये स्क्वीज भी हो रहा है और ये स्ट्रेच भी हो रहा है। तो सेम जो चीज है, अब जो रियल वर्ल्ड में हमारी जितनी होती है ना, हम animation के वर्ल्ड में हम उसको और एग्जैजरेटेड फॉर्म में दिखाते हैं ताकि वो थोड़ा सा और अपीलिंग लगे, इंप्रेसिव लगे देखने में। ऊपर से कार्टून्स जो है वो बच्चों के लिए बहुत बहुत प्राइमरीली वो चीज होती है, तो बच्चों को ज्यादा तोड़ फोड़ कुछ कुछ को स्क्वैशी स्ट्रेची चीजें हो तो वो चीज ज्यादा अच्छी लगती है। तो इसी चीज को हमने एग्जैजरेट करना है। अब देखो हमारे पास वॉल्यूम क्या है, हमारे पास इतनी वॉल्यूम है, ठीक है, बलून की इतनी इसके अंदर हवा है। अब हवा तो बढ़ नहीं जाएगी अचानक से, हवा कम भी नहीं हो जाएगी अचानक से। अब ये खींचेगा तो हवा भी उतनी ही है, लेकिन ये स्ट्रेच हो गया। अब जैसे हम इसको इस तरीके से कर रहे हैं ना, खींच रहे हैं या फोर्स से अगर कहीं भी जाएगा तो हमें नेकेड आई से नहीं दिखता कि ये कितना स्ट्रेच हो रहा है, कितना स्क्वीज हो रहा है। लेकिन जब हम उसको बहुत स्लो मोशन में रिकॉर्ड करके one twenty two forty F P S पे रिकॉर्ड करके फ्रेम बाय फ्रेम देखना, तो आपको ये पिचकता हुआ भी दिखेगा और स्ट्रेच होता हुआ भी दिखेगा। तो वही चीज हमने इसको इसके अंदर करनी है animation के सॉफ्टवेयर में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, जो अगर आप लोगों को डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो ना, तो पूछ लिया करो कमेंट सेक्शन में भी और Instagram पे भी। बाकी अगर वीडियोस अगर अच्छी लग रही है, समझ में आ रही है, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो आगे जुड़े रहने के लिए। और कुछ सजेशन हो तो वो भी दे देना कि आप लोगों को किस किस चीज में डिफिकल्टी आती है, तो मैं उसको सॉल्व करने की भी कोशिश करूंगा। चलो चलते हैं, करते हैं स्टार्ट। सो, ये हमारा डॉक्यूमेंट है, नाइनटीन ट्वेंटी टेन एटी भी मैंने डॉक्यूमेंट ले रखा है। हमारी टाइमलाइन ये आ गई। पीछे के वीडियो अगर आप लोगों ने देखे हो तो अब तो, तो इस इंटरफेस के साथ आप लोग कंफर्टेबल हो गए। अब देखो मैं सिंपल ये मैंने एक लाइन ले ली, ठीक है, इसको मैं गाइड के तौर पर ले रहा हूँ, ठीक है। कंट्रोल जी कर दिया, सिंबल ग्राफिक कर लिया, अल्फा में गए, यहां से आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा, ये सिलेक्ट करके रखना, ये ऑप्शन आ गया आपके पास, आपने अल्फा दे दिया। अब आप इसको कम करना चाहते हो, इसकी ओपेसिटी जितनी भी करना चाहते हो वो आप कर सकते हो, ठीक है। ये मैंने कर दिया, लेयर को लॉक कर दिया, फ्रेश लेयर पर गए, एक्सटेंड कर लो पहले तीन चार सेकंड तक आपने एक्सटेंड कर लिया, ऐसे भी कर सकते हो और यहाँ पे क्लिक करके भी प्रेस कर दोगे एफ फाइव तो भी कर सकते हो, राइट। अब मेरे को एक bouncing ball बनानी है, ठीक है। ball, अब इसके अंदर ना काफी सारी चीजें कवर अप होंगी, मैं साथ के साथ आपको बनाते बनाते दिखाता चलता हूँ। देखो मैं ना ये वाला यूज नहीं कर रहा, ठीक है, मुझे बहुत स्टैटिक लगता है ये, तो मैं ये यूज नहीं कर रहा, मैं हाथ से ही आपको बना कर दिखाऊँ, तो थोड़ा सा ऊपर नीचे भी हो ना तो आप उसको अंडरस्टैंड करना। ये हमारा एक सर्कल हो गया, ये नॉर्मल इसकी वॉल्यूम आ गई, राइट। अब यहां से ये जो नीचे है ना गाइड में, मैं एक और बताता हूँ आपको बेस का पता चल जाएगा हमारा बेस कहाँ पे है। ये हमारा बेस है, ठीक है, कर दो लॉक इसे, ऊपर वाली लेयर पे आप काम कर रहे हो। ये हमारी गाइड होगी कि भैया हमें हमारी ball बिल्कुल सीधी आ रही है और नीचे हमारा बेस हो गया, ठीक है। यहां से गए, अब फ्रेश फ्रेम ले लिया आपने, एफ सेवन प्रेस करके यहां से आपने अनियन स्किन ऑन कर ली, पिछला फ्रेम अब आपको नजर आ रहा है, ठीक है। यहां से अब मैं नीचे वाली एक पोजीशन बना रहा हूं, ठीक है, जो हमारा की पोज है। एक तो ये हमारा की पोज हो गया, ठीक है, यहां पर मैं की पोज बना रहा हूं, लगभग उसको देख लो और उसके अकॉर्डिंगली आपको बनाना है। वॉल्यूम को मेंटेन करके चलना कि लगभग उसी ball का लगना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि वो इतनी लंबी आपने पिचका दी तो बहुत ही अजीब लगेगी। अब ये लगभग इसकी साइज से मुझे थोड़ा सा अभी भी ज्यादा लग रहा है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको हल्का सा छोटा कर रहा हूँ। अब ये मैंने स्क्वैश कर दिया, ठीक है, और ये मेरा बन गया एक और की फ्रेम। क्या लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, ये मेरा एक और की फ्रेम बन गया, फ्रेश फ्रेम पर है। अब मैंने एफ सेवन प्रेस कर दिया, यहां से अब मेरे को चाहिए कि ये ball बाउंस हो रही है। उससे पहले क्या है, अभी हमारे दो जब की फ्रेम बन गए ना, इसके बीच में जाओगे आप, एफ फाइव प्रेस करो, यहाँ पे एफ सेवन प्रेस कर दिया, यानी कि आपको इन दो फ्रेम के बीच में, एक ये वाला फ्रेम और ये मैंने अनियन स्क्रीन ऑन करके रखी हुई है, ग्रीन वाला जो होगा हमारा आगे का होगा, एक ये वाला फ्रेम और इसके यहाँ वाला फ्रेम, इन दोनों के बीच में अब हमें ब्रेकडाउन बनाना है। ब्रेकडाउन क्या होता है, वो हमारा पाथ डिसाइडर होता है। अगर मैं ब्रेकडाउन को यहां पर बना दूंगा तो इसका मतलब क्या होगा कि एनिमेटर चाहता है कि यहां से यहां पर ball जाए, ठीक है। अगर मैं ब्रेकडाउन को यहां पर बना दूंगा तो वो चाहता है यहां से यहां पर ball जाए, ठीक है। तो वो क्या होता है, पाथ डिसाइडर होता है, वो आपकी गाइड को मूव करने के लिए हो जाता है, ठीक है। अभी फिलहाल क्या है, हम सीधा सीधा बना रहे हैं इसको। ये वाला जो प्रोसेस है ये मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, जैसे मैंने एक की फ्रेम बना दिया, मैंने दूसरा की फ्रेम बना दिया, इस चीज को हम कहते हैं pose to pose, pose to pose. और अगर मैं स्ट्रेट अवे यहां से फ्रेम बनाने शुरू कर देता, पहले मैं ये बनाता, ये बनाने की बजाय फिर मैं यहां बनाता, यहां बनाता, यहां बनाता, यहां बनाता, यहां बनाता, फिर ये बनाता, तो इसको कहते हैं हम straight ahead, S T R A I G H T straight H E A T straight ahead. ये मैंने प्रिंसिपल्स आपको पिछली क्लास में बताया भी थे, तो वो चीज भी आप एक बार गो थ्रू कर लेना अगर किसी ने नहीं करी हो तो। तक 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 ठीक है। अब मेरे को फिलहाल यहाँ पे भरना है, इसमें और कुछ है क्या? हाँ, अब ब्लैंक हो गया ना। अब मुझे इसको यहाँ पे भरना है। मैं देख रहा हूँ कि लगभग मेरा जब ये यहां पर आएगा ना तो ये स्ट्रेच होगा, ग्राउंड के कांटेक्ट पे ले आना सो that वो ना इंपैक्टफुल लगे। ये रख दिया। देखो मैं हाथ से वो बना रहा हूँ, ठीक है, तो जरूरी नहीं है आपको भी हाथ से बनाना है, आप उसको उसके थ्रू बना सकते हो। क्या नाम है जो आपका ये नॉर्मल ओवल वाले हैं ना, ये वाला, इसको इस तरीके से बना लिया, स्ट्रेच ही हो गया, इसको इस तरीके से बना लिया, ठीक है। बट मुझे वो हाथ से बनाने में मजा आता है तो इसलिए मैं आपको वैसे बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा सा नेचुरल सा और वो लगता है मेरे को, स्टैटिक नहीं लगता, अच्छा लगता है, ठीक है। तो ये हमारी एक ये बन गई। अब इसके इनके बीच की बनानी है मुझे। अगेन एफ फाइव प्रेस करो ताकि आपके पास स्पेस मिल जाए। अब यहाँ पे एफ सेवन प्रेस कर दो, ये लिया। यहां पर क्या है, स्लो आउट वाली सिचुएशन है, ठीक है। जब हमारी ball यहां से चल रही है तो यहां पर लगभग सेम पोजीशन है, सेम उसको कॉपी कर लेना। इन दोनों के बीच में मैं एक और बना रहा हूं क्योंकि मुझे चाहिए ऊपर सुपर स्लो, ठीक है। ये हमारा पिछला फ्रेम है, यहाँ पे इसको हटाओ, हमारा ब्लैंक फ्रेम है ना ये, इसके बीच में मुझे एक और चाहिए, बड़ा हो गया तो ठीक कर लिया, ठीक है। ये हमारा वहां से स्टार्ट हुआ, चेक कर लो एक बार, ऊपर ये नीचे आया, यहां से ये खट करके नीचे आ गया यहाँ पे, ठीक है। ये भी अभी हमारी animation बनी है। इनके फ्रेम्स बढ़ा रहा हूँ, इनको टूज पे कर रहा हूँ। टूज का मतलब आपको पता है, one drawing on two frames is twos, one drawing on three frames is threes, and one drawing on one frame is ones, right. यहाँ से गया। अब इन दोनों के बीच में बहुत गैप है तो यहाँ पर मुझे फ्रेम डालना है। यहां से क्या है, अब ये धीरे धीरे ना स्ट्रेच होना शुरू हो गई क्योंकि ग्रेविटी उसको खींच रही है। यहां पर ग्रेविटी आ गई ना, यहाँ पे ग्रेविटी आ गई तो वो उसको खींच रही है। निचला हिस्सा है ना मास का, वो नीचे की तरफ जाना शुरू होगा और ऊपर वो वेट भरता रहेगा। इस चीज का ध्यान रख लेना। जैसे ये थोड़ा सा पॉइंटेड रहेगा और यहां पर मास भरेगा तो ये थोड़ा सा इस तरीके का स्ट्रेच होता जाएगा। ये लगभग शेप, अब ये एग वाली शेप आने लग गई है। यहां से ये ये थोड़ा सा नीचे शिफ्ट कर देता हूं इसको, थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, इसको थोड़ा सा छोटा कर दिया, ठीक है। सेम लगनी चाहिए लगभग साइज ना, आपके नेकेड आइज को पता चलना चाहिए सो that आपको ना वो आइडिया लगने लग जाएगा, ठीक है। ये गया, फ्रेम बढ़ा लिया इसके साथ यहाँ पर, अब एक और एफ सेवन ये लिया इसके साथ, और थोड़ा सा स्ट्रेच कर लो, ठीक है।
हल्का सा ऐसे, हल्का सा। यही ball आगे चल के खींच रही है, ठीक है। थोड़ा सा अब हम और क्लोज ले आते हैं इसको यहाँ पे, इसके बाद ये ग्राउंड पे टच हो गई। अब एक बार करके देखें क्या हमारा आउटपुट आया। इसको मैंने सिंगल फ्रेम को बढ़ा दिया, आगे से बढ़ा दिया। अब एक बार प्ले करके देखो, तक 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 ये पता लगा कि, बट मुझे लग रहा है ये ना यहाँ पर पास में जाके ना और वो हो गई है, स्लो हो रही है, राइट। यहाँ से ये स्लो हो रही है। सेव कर लेना फाइल साथ साथ। अच्छा, इसको ना रियल फ्रेम में चलाने के लिए कंट्रोल एंटर मार देना, सो that ये एक्चुअल टाइमिंग के साथ पता चल जाए। ये यहाँ पर बार बार प्ले होता रहेगा। इसको इतना कम कर लो, शिफ्ट एफ फाइव प्रेस करके कम कर लो। ये हमारी जा रही है ball, ठीक है। अब इसको मैं को लेकर आना है ऊपर, क्योंकि सडन तो ड्रॉप होगा नहीं ना। ये मैंने एफ सेवन दबा दिया यहाँ से, अब ये वापस ऊपर आएगी, यहाँ से गया ये टकरा के, ठीक है, ये नीचे गया, ये वापस ऊपर आया। अगेन कितना ऊपर लाना है, मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर लाके इसको सेटल करें और यहाँ से फिर ये वापस नीचे जाना स्टार्ट कर दे। अच्छा, ऐसी सिचुएशंस में ना क्या करना, जो जैसे आपको पता है ना कि आपको नॉर्मल फ्रेम लेकर आना है, इस वाले फ्रेम को कॉपी कर लो और इसको यहाँ से, ताकि आपको ना वॉल्यूम मिल जाए, रखना जहां तक है वहां तक आप इसको नीचे ले आओ। मुझे यहां तक रखना है, ठीक है। ये गए नीचे से, ये ऊपर आ गया। अब जब ये सिचुएशन है ना, तो ये ग्रीन हो गया, ये ब्लू हो गया, यानी ये पिछला फ्रेम, ये अगला फ्रेम, इसके आते आते तक ना ये नॉर्मल हो जाना चाहिए। अब यहां से ना इसको नॉर्मल वाली सिचुएशन पे लाना शुरू करना है हमने, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट we दबा दिया, नेक्स्ट फ्रेम पे कंट्रोल शिफ्ट we, ये है, क्यू प्रेस करके थोड़ा सा जितना नीचे लेके जाओगे उतना बाहर भी लेकर जाना, सो that धीरे धीरे वो जाती हुई दिखे, ठीक है ना। अब हमें यहाँ पर क्या, अब ये फोर्स इसका ना फिनिश हो रहा है यहाँ पे, तो जाते जाते अब ये स्लो होगी यहाँ पे, तो ये मैंने फ्रेम ये बना दिया, एक एक और इंक्रीज किया, then F seven. यहाँ पर देखो मैं और बना रहा हूँ, यहाँ पर ये बिल्कुल स्लो हो जाएगी, जितने नंबर ऑफ फ्रेम जितने ज्यादा होंगे उतना ये स्लो होता जाएगा, ठीक है, animation हमारा। Then गया आगे, यहाँ पर मैंने एक और बना दिया, इनके बीच में साइज सेम कैरी करना, कॉपी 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 करते चले जाना। यहाँ पे आके ये सेटल हुआ, अब मुझे ये वापस नीचे लेकर आना है, राइट। अब जितना स्क्वीज मैंने पहली बार पहले जितना किया था ना, इस बार मैं उतना नहीं करूंगा।
इसको हटाई देते हैं, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। इसको लिया, control C control shift V, ताकि आपको पोजीशन का पता चल जाए। स्ट्रेच्ड है मतलब स्क्वीज है, बट इतना ज्यादा नहीं है, इस तरीके से, ठीक है। ये गया, एक खट खट ये हो गया। अब जो सबका जो वो है ना, अब सबकी जो इंटेंसिटी है, जैसे स्ट्रेच होने की इंटेंसिटी हो गई, स्क्वीज होने की इंटेंसिटी हो गई, अब हम वो कम कर रहे हैं क्योंकि ball जो है अब अल्टीमेटली अपनी नॉर्मल स्पेस में आ रही है। तो हम उसको क्या करेंगे, जितना स्ट्रेच हमने पहले किया था उससे थोड़ा कम स्ट्रेच करेंगे, जितना स्क्वीज हमने पहले किया था उससे थोड़ा सा कम स्क्वीज करेंगे, क्योंकि अब हमें उसे नॉर्मल वाली सिचुएशन पे लेकर आना है। अब मुझे इनके बीच में जाना है तो वापस मैं दोबारा से ये लाऊंगा, क्योंकि अब ये नीचे आना शुरू हो रहा है। यहाँ पे अब आप इन दोनों के फ्रेम्स के बीच का गैप बढ़ाते जाओ, आपको ना डिफरेंस पता चल जाएगा कि कितना डिफरेंस आ रहा है। अब इन दोनों के बीच की सिचुएशन बनेगी, ज़्यादा स्ट्रेच नहीं डालना है। पता चल रहा होगा आपको अभी सारे फ्रेम्स आपके प्रॉपर इसमें ना स्पीड का पता चल रहा है। ये देखो यहाँ से जैसे आई, मैं एक अलग ले लेता हूँ तो हम इकट्ठे डिलीट कर सके। यहाँ से ये नीचे आ रहा है तो यहाँ पर ये स्लो है क्योंकि नंबर ऑफ फ्रेम्स, यहाँ पर ये स्लो सिचुएशन है, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ फ्रेम्स ज़्यादा आ रहे हैं। यहाँ पर ये फास्ट हो गया, यहाँ पर ये फास्ट है, ठीक है। नीचे इसने स्नैप लिया, यहाँ पर आते आते, क्योंकि ये देखो ना, अगर मैं आपको अनियन स्किन ऑन करके देखूं तो यहाँ पर देखो नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने ज्यादा है, है ना, अगले पिछले फ्रेम्स ये सारे दिखा रहा है। तो यहाँ पर ये जो सिचुएशन हो गई ये हमारी स्लो वाली सिचुएशन है, क्योंकि अब यहाँ पे इसका ball का फोर्स खत्म हो रहा है, ऊपर जाने के बाद ये वापस ग्रेविटी इसको नीचे खींचेगी। तो यहाँ पर ये हमारी, मैं इसके साथ तो ठक ठक, ये अब हमें इसको सेटल भी तो करना है। जितना बाउंस ये इसने लिया था उससे कम वाला बाउंस लेंगे। पिछला बाउंस इसने कहां पर लिया, ये वाला एक्स का एक्सट्रीम पोज, कॉपी कर लो इसे, इससे नीचे ले लेंगे। ये यहां पर रखा, कंट्रोल शिफ्ट we, बस लगभग इतना ही, ठीक है। ये लिया, बाउंस करवाना है क्योंकि बिल्कुल ही सडन सेटल नहीं, वो सडन चिपका चिपकाओगे तो ऐसा लगेगा कि वो पत्थर है कोई। अभी हमने थोड़ा सा वापस लेकर आना, अब यहाँ से हम इसको नॉर्मल रखना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। लेकिन क्योंकि अब फोर्स खत्म हो गया ना इसका, जो मैं सारा हैंड से बना रहा हूँ ना, ये सारा का सारा आप कॉपी पेस्ट करके भी बना सकते हो। यहाँ पर बिल्कुल सेटल करना है, रखना इन दोनों के बीच में, ब्लू एंड ग्रीन के बीच में, ठीक है। इस तरीके से हुआ, ये गए आगे आगे आगे, यहाँ से ये ऊपर गया, अब ये वापस नीचे आएगा। अब वापस जो नीचे आएगा ये सेम उसमें आ जाएगा, क्योंकि अब हमने इसकी अल्टीमेटली वो भी तो कम करनी है ना, जो इसकी एक्चुअल ball जब हमारी सेटल होती है, ये हमारी यहाँ पर सेटल हो रही है ball. अब देखो इसके और इसके बीच में ये बनेगा हमारा, और अगला फ्रेम नहीं दिख रहा, ये रहा। मैं हाथ से इसलिए बना रहा हूँ तो उधर ना आपको पता चल जाए कि किस तरीके से। अच्छा ये देखो, ये मैंने क्या कर दिया, बिल्कुल ही एग्जैक्ट बीच में बना दिया, जबकि मुझे ना फ्रेम जो है ना वो इसके क्लोज बनाना है, तो मैं क्योंकि वहां से फोर्स अब अपना कंप्लीट करके वो नीचे आ रही है ना, तो हमें इसको बनाना है। ये लेकर गया, ठीक है। अब एफ सेवन थोड़ा सा और एक, एक और लगा के देखते हैं कैसा जाता है, ठीक है। एफ सेवन ये तो चलो हमारा ये वाला हट जाएगा। नेक्स्ट फ्रेम पे गए, एफ सिक्स प्रेस कर दिया मैंने, इसी को लिया, हल्का सा नीचे हल्का सा बाहर, ये ठीक है। गए इसके साथ एक फ्रेम और बना लेते हैं ऐसा ही, हल्का सा नीचे हल्का सा बाहर, ठीक है। अनियन स्क्रीन ऑन करके देख लो, थोड़ा सा डिफरेंस आ जाना चाहिए। अब जो हमारी नॉर्मल पोजीशन है वो ये वाली थी, इसको लिया, कॉपी करके यहाँ पर लिया, टूज कर दो सबको। अब देखिए अपनी animation क्या बना है हमारा, ठीक है ना। ये गया, ये गया, ये तो ये हमारी animation बनी है bouncing ball की। समझ में आ गई होगी, ये कंफ्यूजन तो नहीं हो रहा ना? ये सारी जो एडिशनल चीज़ें हमने लिखी हुई है साथ में हटा देता हूँ ये, ठीक है, कोई कंफ्यूजन ना हो। पूरा वीडियो देखना, समझ में आएगा आपको, वरना समझ में नहीं आएगा। जो कीज है, कीज के पास कब रहना है, कीज से दूर कब रहना है, तो वह सारी चीज़ों को ध्यान रखना हमारे पास, और तो कहीं कुछ नहीं लिखा हुआ, ठीक है। अब देखो ये तो ये है हमारी animation bouncing ball की। तो ये हमारी है animation bouncing ball की। अब इसके अंदर आपने स्ट्रेच एंड स्क्वैश को देख लिया, आपने वो देख लिया हमारे जो जो की फ्रेम्स है वो कहाँ कहाँ पर बनेंगे। I think आपको वो भी आइडिया लग गया होगा ब्रेकडाउन कैसे होता है। बाकी जब मैं bouncing ball आपको ये वाली करवाऊंगा ना, जिसमें इस तरीके की आर्क के साथ काम करते हैं, तो टकरा के यहाँ जाती है, यहाँ जाती है, यहाँ जाती है, उसमें आपको फिर और अच्छे से पता चल जाएगा कि आर्क के थ्रू, क्योंकि अभी जो हमने काम करा है वो आर्क के थ्रू काम नहीं करा। animation के हमारे प्रिंसिपल्स में है ना, मैंने जैसे बताया था T E triple A six S N F, तो उसमें आर्क अपील एंड एंटिसिपेशन होता है। तो एंटिसिपेशन भी अभी इसमें ये एज अ करेक्टर है, ये करेक्टर नहीं बनाया ये मैंने, तो ये इसमें भी वो भी नहीं है। अभी मैंने आपको एक बेसिक bouncing ball बताई है, इसको कंप्लीट करना, ठीक है, देखना कि आपको कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, आपका आउटपुट कैसा आ रहा है। तो होपफुली ये समझ में आ गया होगा। कोई कंफ्यूजन हो तो भाई लोग पूछ लेना। एस वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को जुड़े रहने के लिए। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में, इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। इसी असाइनमेंट से मैं आपको हार्ड बॉल कैसे बनती है वो भी बताऊंगा, और आर्क के थ्रू animation कैसे होगी वो भी बताऊंगा। और जब ये bouncing balls के एग्जांपल्स हमारे कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं इसी के अंदर जैसे आपको आईज नोज ऐड करनी है वो भी एनिमेट करके बताऊंगा, और टेल ऐड कर दी या कुछ करेक्टर ऐड कर दिया तो वो भी ऐड करके बताऊंगा। सारा इसी कॉन्सेप्ट से पता चलेगा। बट ये सारी आपकी बेसिक एक्सरसाइजेज हैं जिनको आपको करना चाहिए और आना भी चाहिए अंडरस्टैंडिंग के लिए। चलो मिलते हैं अगली क्लास में, बाय।